घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनाए रखने के लिए करें ये आठ उपाय। घर में पूजा करते समय कपूर जरूर जलाएं। यह नकारात्मक ऊर्जा को खत्म करके सकारात्मकता लाता है। इसके अलावा शाम के समय पूजा में सरसों के तेल का दीपक जलाएं और उसमें लौंग भी डाल दें। ऐसा करना बहुत शुभ माना जाता है। जब भी रोटी सेंकें तो पहले तवे पर दूध के छींटे मारें और पहली रोटी गाय को दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में बरकत आती है। हर रोज पक्षियों को दाना डालें। ऐसा करने से करियर और तरक्की के बीच आ रही सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं और जीवन में सुख समृद्धि आती है। हर गुरुवार को तुलसी के पौधे को दूध चढ़ाएं। इससे आर्थिक स्थिति में तेजी से सुधार होता है। maa laxmi ko prasan karne ke लिए शुक्रवार का दिन बेहद खास माना गया है। ऐसे में शुक्रवार की रात मां लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा करके उन्हें दूध से बनी मिठाई का भोग लगाएं। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होकर खूब धन देती हैं। साथ ही शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं। इससे शनि और मंगल ग्रह शुभ फल देते हैं।